Hello guys, welcome back to IND Technology. आज हम बात करेंगे three most useful WhatsApp tricks के बारे में। तो पहले नंबर पे आता है WhatsApp online hide. तो इस ट्रिक की मदद से आप व्हाट्सएप पे ऑनलाइन रहकर भी ऑफलाइन दिखा सकते हैं। और सेकंड नंबर पे आता है व्हाट्सएप ब्लू टिक हाइड। इसका मतलब है आप जब भी व्हाट्सएप पे किसी के मैसेजेस सीन करेंगे तो उनके व्हाट्सएप पर ब्लू टिक्स नहीं शो होगा। और अभी तीसरे नंबर पे आता है WhatsApp deleted message and photos recover. अगर मान लीजिए आपको किसी ने कोई मैसेजेस या फोटोज सेंड किया और उसके बाद वो मैसेजेस या फोटोज़ को डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया, फिर भी आपके पास वो मैसेजेस या फोटोज़ डिलीट नहीं होगा। तो इन तीनों ट्रिक्स को अप्लाई करने के लिए आपको सिर्फ एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो प्ले स्टोर को ओपन करना है और सर्च करना है Ghosted app, G H O S T E D. उसके बाद कुछ इस तरह का एक एप्लीकेशन शो होगा, तो उसी एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैं तो पहले से इंस्टॉल किया है, तो मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ सिंपली। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको तीन परमिशन शो होगा। पहले नंबर पे है स्टोरेज, उसके बाद कॉन्टैक्ट, उसके बाद नोटिफिकेशन एक्सेस। तो आपको यहाँ पर तीनों परमिशन को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद कुछ इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होगा व्हाट्सएप के जैसे ही। तो अभी मैं दूसरे और एक फ़ोन से इस नंबर पे कुछ मैसेजेस और फोटोज़ को सेंड करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो अभी देखिए, मैं जैसे ही कुछ टाइप करके सेंड करता हूँ तो व्हाट्सएप की तरह इस ऐप पे भी वो मैसेज शो कर रहा है। तो अभी आप यहाँ पर देखिए, मैं सारे मैसेजेस को सेंड कर रहा हूँ, फिर भी यहाँ पर ब्लू टिक्स नहीं शो हो रहा है। और अभी ऊपर में आप देखिए, मैं यहाँ पर सारे मैसेजेस को सेंड कर रहा हूँ, फिर भी ना तो यहाँ पर ब्लू टिक शो हो रहा है और ना तो यहाँ पर ऑनलाइन शो हो रहा है। उसके बाद अभी हम बात करेंगे, अगर आपके फ़ोन में कुछ मैसेजेस या फोटोज किसी ने सेंड किया और उसके बाद डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया, फिर भी आप वो फोटो या मैसेज को कैसे रिकवर कर सकते हैं। इसके लिए अभी मैं सारे मैसेजेस और फोटोज को डिलीट फॉर एवरीवन करके डिलीट कर देता हूँ। और उसके बाद ये मैसेजेस और फोटोज व्हाट्सएप से तो डिलीट हो जाएगा, पर इस ऐप से डिलीट नहीं होगा। तो जैसे कि मैं यहाँ से सारे मैसेजेस को डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया, तो चलिए अभी मैं व्हाट्सएप को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो अभी आप यहाँ पर देखिए, व्हाट्सएप से भी मेरा सारे मैसेजेस डिलीट हो गया, लेकिन इस ऐप से एक भी मैसेज डिलीट नहीं हुआ। मैं जितने भी मैसेज यहाँ पर सेंड किए थे सारे के सारे मैसेजेस यहाँ पर है। और अभी आप यहाँ से बिना व्हाट्सएप को ओपन किए, बिना ऑनलाइन आए, व्हाट्सएप की तरह ही आप किसी से भी चैट कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप व्हाट्सएप पे ऑनलाइन रहकर भी ऑफलाइन दिखा सकते हैं। और आप ऊपर में देखिए, यहाँ पर ऑनलाइन भी नहीं शो हो रहा है। और यहाँ पर मैं सारे मैसेजेस को सीन कर रहा हूँ, फिर भी यहाँ पर ब्लू टिक्स नहीं शो हो रहा है। और अभी उसके बाद आप इस ऐप की सेटिंग में जाएंगे तो फिर आपको व्हाट्सएप के अलावा और भी यहाँ पर मैसेंजर और इंस्टाग्राम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यही था three most useful WhatsApp tricks. तो वीडियो को अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और तब तक के लिए बाय बाय।